नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel devdharaupdates में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे hp joa it की जो कट ऑफ कितनी रहने वाली है उसके बारे में बात करेंगे। तो वीडियो को अंत तक देखते रहिए। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे Himachal Pradesh junior office assistant जो है कट ऑफ क्या रहने वाली है। तो आपको दोस्तों पता है इसमें जो है टोटल वैकेंसीज आपकी 1800 के लगभग थी और Himachal Pradesh staff selection commission के द्वारा ये कंडक्ट किया गया था एग्ज़ाम और इसकी जो पे स्केल थी 5910 से 20200 और 1950 रुपये ग्रेड पे के हिसाब से था इसमें। और सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करें तो रिटन टेस्ट, उसके बाद जो है टाइपिंग टेस्ट, इवैल्यूएशन, उसके बाद जो है फाइनल मेरिट लिस्ट। दोस्तों एग्ज़ाम में आपके हिमाचल जीके और national GK, current affairs, reasoning, English, Hindi और मैक्सिमम आपके मार्क्स जो थे 85 मार्क्स थे और टोटल क्वेश्चन आपके 170 क्वेश्चन थे। और बात करते हैं उसके बाद हम जो है कट ऑफ कितनी रहने वाली है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप जनरल की जो है 41 से 44 तक आपकी कट ऑफ रह सकती है। तो अगर आपके मार्क्स जो है जनरल में 41 से 44 तक हैं तो आप इसमें सेफ़ हैं। और बात करते हैं जनरल आईआरडीपी और ईडब्ल्यूएस की तो 40 से 43 और जनरल डब्ल्यूएफएफ तो इसमें आपके 38 से जो है 40 तक जो है आपकी कट ऑफ जा सकती है। तो ओबीसी की बात करें तो 38 से 40 आपकी कट ऑफ जा सकती है। एससी एसटी की बात करें तो 36 से 39 और एससी एसटी जो है आरआईडीपी जो आईआरडीपी में जो है 36 से 38 तक जा सकती है। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को जो है सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह की नई वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद।